Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों मैं हूं निगार और आप सभी का दिल से स्वागत करती हूं अपने चैनल में। गाइस, facial hair यानी चेहरे के अनचाहे बाल, जिसको लेकर हम गर्ल्स और हम लेडीज अक्सर परेशान रहते हैं कि हम अपने चेहरे के अनचाहे बालों को कैसे रिमूव करें। और आपके इतने सारे comment इस टॉपिक को लेकर मिले हैं कि दी facial hair को परमानेंटली रिमूव करने के लिए कुछ बता दीजिए, दी आप कैसे अपने facial hair remove करती हैं वो बता दीजिए। तो मैं आपको बताऊँ गाइस, जिस तरह से आप लोगों के चेहरे पे अनचाहे बाल है ना, उसी तरह से मुझे भी facial hair है, मेरे चेहरे पे भी अनचाहे बाल हैं, बट उनकी ग्रोथ इतनी ज़्यादा नहीं है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखें, अगर मैं इस तरह से आपको दिखाऊंगी पकड़ के तो आपको पता चलेगा कि हाँ, दी के फेस के ऊपर भी facial hair है। बट गाइस I swear कि मैं सच बताऊं, मैंने आज तक इनको रिमूव करने के लिए ना तो रेजर का इस्तेमाल किया है, ना ही मैंने अपने फेस के ऊपर वैक्स कराया है, ना ही मैंने अपने फेस के ऊपर कभी ब्लीच का सहारा लिया है, और इन्हें मैंने हमेशा ही नेचुरल तरीके से रिमूव किया है, ठीक है। और नेचुरल तरीका का मेथड यूज़ करते करते ना मेरे चेहरे के जो facial hair थे काफ़ी हद तक गायब हो चुके हैं और गिने चुने से ही हल्के ही अब रह गए हैं। और जब भी मुझे ज़रूरत होती है अपने अनवांटेड facial hair को रिमूव करने की, तो मैं नेचुरल चीज़ें ही यूज़ करती हूँ। उसी में से एक तरीका मैं आज आपको बताने वाली हूँ। अगर आपके चेहरे पे भी मोटे बाल हैं, हार्ड बाल हैं, facial hair है, unwanted hair है, upper lip पे हेयर है, चिन के ऊपर है, नेक के ऊपर है, इस तरह की प्रॉब्लम अगर आप भी फेस करती है ना, तो आज की जो रेमेडी मैं आपको बता रही हूँ वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, बशर्ते ये कि आपको उसी तरह से इस्तेमाल करना है जिस तरह से मैं आपको बताने वाली हूँ। तो I hope कि आज का ये वीडियो मेरी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्प करे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करे बिना ना जाया करिए गाइस, क्योंकि उसी से मुझे ढेर सारी मोटिवेशन मिलती है। और चैनल को अगर पहली बार देख रहे हैं तो विद बेल आइकन चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह के वीडियो मैं अपने चैनल पर अपनी फैमिली के लिए लेकर आती हूँ। तो चलिए देखते हैं कि facial hair को नेचुरल तरीके से और परमानेंटली हम किस तरह से रिमूव कर सकते हैं। तो ये जो facial hair removal remedy हम बनाएंगे गाइज, इसका फर्स्ट इंग्रेडिएंट मैं ले रही हूँ यहाँ पे एक चम्मच कोई सा भी आप पील ऑफ मास्क ले सकती हैं। मैं यहाँ पे ever youth peel off mask का इस्तेमाल कर रही हूँ गाइज, क्योंकि हमेशा ही मैं facial hair रिमूव करने के लिए पील ऑफ मास्क की ही लेती हूँ। इसके लिए आप अगर चाहें तो जेलेटिन पाउडर भी ले सकते हैं, बट जेलेटिन की स्मेल पर्सनली मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, इसलिए मैं हमेशा पील ऑफ मास्क का इस्तेमाल करती हूँ, ठीक है। तो एक चम्मच भर कर आपको पील ऑफ मास्क ले लेना है। सेकेंड इंग्रेडिएंट जो हम इसमें इस्तेमाल करेंगे गाइस वो है व्हीट फ्लोर यानी आटा। आटे के अंदर नेचुरल स्टिकी प्रॉपर्टी पाई जाती है गाइस, ये आपकी स्किन के ऊपर बिल्कुल स्टिक कर जाता है, चिपक जाता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, एक चुटकी आपको इसमें गेहूं का आटा ले लेना है और इसको ऐड कर देना है, ठीक है। अब इसके बाद गाइस जो हम इसमें ऐड करेंगे वो आपको लेना है रॉ मिल्क यानी कच्चा दूध आप लेंगी, उसको आधा चम्मच आपको डाल देना है। आधा चम्मच कच्चा दूध डाल देने के बाद गाइस हम इसमें डालेंगे हल्दी।
आप चाहें तो वाइल्ड टर्मरिक ले सकती हैं, आप चाहें तो किचन हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकती हैं, ठीक है। और लास्ट में हम इसमें आधा चम्मच रोज़ वाटर ऐड कर देंगे, ठीक है। अब ये जो पील ऑफ मास्क हमारा तैयार हुआ है गाइज, ये जो मास्क, ये जो रेमेडी हमारी बनकर तैयार होगी, इसको अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है गाइज, क्योंकि हमने इसके अंदर आटा, दूध और हल्दी का इस्तेमाल किया है, इससे आपकी स्किन बिल्कुल ब्लैक नहीं पड़ने वाली है, ठीक है। सबसे पहली बात है कि ये नेचुरल है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई हार्म नहीं है और आपकी स्किन के ऊपर इससे कालापन भी नहीं आएगा। आपकी स्किन नेचुरली इससे ग्लो भी करने वाली है और स्किन की रंगत भी आपकी निखरने वाली है, ठीक है। तो ये मास्क हमारा बनकर तैयार है। चलिए अब देखते हैं कि हमें इसे किस तरह से अप्लाई करना है। facial hair को रिमूव करने से पहले गाइस आप अपने फेस को एक बार अच्छे से वॉश कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद मैं लूँगी यहाँ पे रोज़ वाटर, ठीक है। आपको रोज़ वाटर लेना है और कॉटन में इसको थोड़ा सा आप ले लें और इससे अपने फेस के ऊपर अच्छे से लगाकर अपने फेस को क्लीन करेंगे, ठीक है, ताकि कोई भी अगर मेकअप हो या पसीना हो या ऑयल हो तो वो हमारे फेस से निकल जाए। जिस जगह पे आपके facial hair की ग्रोथ है गाइस, उस जगह पे स्पेशली आप बहुत अच्छे से क्लीन कर लेना, ठीक है। तो ये हमारा जो मास्क बन गया है पील ऑफ मास्क, इसको हमें किस तरह से लगाना है चलिए ये भी मैं आपको बताती हूँ गाइस। तो जब आपका फेस अच्छे से क्लीन होकर ड्राई हो जाए तो आप क्या करेंगी कि इसको आपको उस जगह पे लगाना है जहाँ पे आपके हेयर्स की ग्रोथ है। तो जैसे कि मेरे इस जगह पे हेयर दिखते हैं, ये देखिए यहाँ पे मैं इस तरह से लगा लूँगी। इसके बाद अपर लिप्स के ऊपर बहुत सारे लोगों के बहुत ग्रोथ होती है, देखने में भी बहुत ख़राब लगती है गाइस। और यहाँ के हेयर रिमूव ना हो अगर तो आप मेकअप करते हो ना तो वो देखने में बहुत ज़्यादा भद्दा लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से लगा लिया, जैसे कि मैं ऐसे आपको लगा के दिखा रही हूँ, ये देखिए। आपके बाल अगर नीचे साइड को है ना तो आपको इसी साइड को ये मास्क लगाना है, ठीक है। और अपने चिन पे इसको ऐसे लगाएंगी।
तो मेरे चेहरे पे ये वो एरियाज है गाइस जहाँ पे मेरे facial hair हमेशा निकलते हैं, ठीक है। तो मैंने उन्हीं जगह पे, यानी जो मेरे इफेक्टेड एरियाज हैं, जो मेरे facial hair वाले एरियाज हैं, वहीं पे मैंने इसको लगाया है। अगर आप चाहें तो इसको पूरे फेस के ऊपर अप्लाई कर सकती हैं। अब आपको इसको क्या करना है, इसको छोड़ देना है इसी तरह से जब तक ये पूरी तरह से ड्राई नहीं हो जाता। इसको ड्राई होने में थोड़ा वक्त लगेगा, यानी तकरीबन आपको पंद्रह मिनट बीस मिनट लग सकते हैं। इस वक्त समर है तो ये आपका जल्दी से ड्राई हो जाएगा। तो चलिए मैं इसको ड्राई करती हूँ और फिर इसको सही तरीके से किस तरह से आपको निकालना है ताकि आपके एक बार में ही facial hair काफ़ी हद तक रिमूव हो जाए, वो मैं आपको बताती हूँ। तो इसको ड्राई करती हूँ, फिर मैं आपसे मिलती हूँ। तो मेरा मास्क बिल्कुल ड्राई हो चुका है गाइस और बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है और यहाँ से ये उखड़ने भी लगा है। अब हम इसको किस तरह से रिमूव करेंगे ताकि हमारे facial hair भी निकले और साथ ही साथ हमारे फेस को कोई नुकसान भी ना हो। तो आपको क्या करना है, जिस डायरेक्शन में आपने ये मास्क लगाया है उसके अपोजिट डायरेक्शन में आपको इस मास्क को निकालना है। तो चलिए हम निकालते हैं, थोड़ा सा हल्का सा झटका देते हुए, यानी जिस तरह से आप वैक्स कराती हो ना, वैक्स कराने जाती हो जैसे उसमें आपके स्किन से हेयर रिमूव करे जाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से आपको करना है, ठीक है। आपको हल्का सा झटका देते हुए ये मास्क इस तरह से पील ऑफ करना है। ये देखिए, ये देखिए गाइस, और जैसे ही मैंने इसको निकाला इसमें बहुत छोटे छोटे से बाल आ गए हैं जो कि मेरे यहाँ पे थे और आप देख सकते हैं ये स्किन यहाँ की क्लीन लग रही है, है ना। तो इसी तरह से ये पूरा मास्क आपको निकालना है यहाँ का, ये देखिए आप। और यहाँ पे जो facial hair थे ना गाइस, बहुत हल्के हल्के से हेयर थे मेरे और वो निकल चुके हैं बिल्कुल अच्छे से। तो ये देखिए गाइस, इस तरह से मैंने इस मास्क को बिल्कुल निकाल दिया है और ये बिल्कुल सूख चुका था, ठीक है। और इसमें मेरे जो facial hair थे छोटे छोटे से वो आ चुके हैं और यहाँ पे स्किन आप देख सकते हैं बिल्कुल बिल्कुल क्लीन लग रही है और कोई भी अब facial hair मेरी पकड़ में नहीं आ रहा है, है ना। तो अगर हल्के फुल्के हेयर होंगे ना तो वो पहली बार में निकलेंगे और अगर मोटे और कड़े बाल हैं आपके तो दो से तीन बार आप जब यूज़ करोगे तो उसके साथ ही साथ आपके वो बाल भी रिमूव होंगे और साथ ही साथ उनके जड़ें जो है कमज़ोर होकर वो आपके बाल हमेशा के लिए निकल जाएंगे। तो इस पील ऑफ मास्क को हटा लेने के बाद गाइस आपको क्या करना है, अपने फेस को ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए और उसके बाद थोड़ा सा रोज़ वाटर हम लेंगे।
ठीक है, रोज़ वाटर लगाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर आपके चेहरे पे थोड़ी सी भी जलन हो रही हो या फिर बर्निंग महसूस हो रही हो तो रोज़ वाटर उसको शांत कर देगा। ठीक है, आप जैसे वैक्स कराती हो ना, बिल्कुल वही सेम फीलिंग आने वाली है, बट ये ना नेचुरल तरीका है आपके facial hair को रिमूव करने का। तो थोड़ा सा रोज़ वाटर लेंगे और अपनी स्किन के ऊपर इस तरह से डैब डैब करते हुए इसको लगा लीजिएगा गाइस, और उसके बाद इसको आप यूं ही छोड़ दीजिए। ये बिल्कुल नेचुरल तरीका था गाइस आपके facial hair को रिमूव करने का, तो आप भी इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये वो तरीका था गाइस जिसको अपने facial hair को रिमूव करने के लिए मैंने कई बार यूज़ किया है और इसके हर बार मुझे बहुत अमेजिंग रिजल्ट मिले हैं। ठीक है, और इससे आपकी स्किन के ऊपर कोई भी हार्म नहीं होने वाला है। इस मेथड को आप हफ्ते में दो बार ट्राई कीजिए। ठीक है, अगर आपके बहुत ज़्यादा मोटे और हार्ड बाल हैं, चिन के ऊपर है, upper lip के ऊपर है, तो हो सकता है आपको थोड़ा वक्त लगे, बट कंटिन्यू अगर आप हफ्ते में दो बार इसका इस्तेमाल करती हैं आप देखेंगे कि आपकी facial hair की जो ग्रोथ है काफ़ी हद तक कम हो गई है। हल्के फुल्के से जो बाल होंगे ना वो बहुत ही जल्द रिमूव हो जाएंगे और एक बार में ही आपको काफ़ी हद तक दिखाई देगा कि जो महीन वाले बाल थे वो आपके रिमूव हो गए। तो बहुत ही नेचुरल तरीका है और इसी मेथड को मैं हमेशा यूज़ करती हूँ और जो भी मेथड मैं इस्तेमाल करूँगी आगे वो आपके साथ शेयर करती रहूँगी। तो आप भी इसको ट्राई कीजिए, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है गाइस, नेचुरल चीज़ें हैं, आपको कोई भी नुकसान नहीं पहुँचाती हैं। वैक्स से बचिए, रेजर के इस्तेमाल से बचिए, क्योंकि उससे आपके हेयर और भी ज़्यादा घने और भी ज़्यादा मोटे और उनकी ग्रोथ और भी तेज़ी से होती है। और बाल आपके एक बार रिमूव होने के बाद उगते हैं वो बहुत ज़्यादा हार्ड और मोटे होते हैं और बहुत ज़्यादा काले होते हैं। ठीक है, तो आप हमेशा नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल कीजिए। I hope कि आज का ये वीडियो मेरी फैमिली को पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए विद बेल आइकन, क्योंकि आगे भी आपके लिए इसी तरह के बहुत ही हेल्पफुल वीडियोस मैं लेकर आने वाली हूँ। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना खूब अच्छे से ख्याल रखिए। Take care, bye.